So hey guys, मैं हूँ सरंजन और हमेशा की तरह आप लोग को फिर से स्वागत है अपने चैनल Technical Zaroor पे। तो दोस्तों, जैसे कि आप लोगों ने अभी थंबनेल देखा ही होगा, तो आज मैं कौन सी टॉपिक पर बात करने वाला हूँ। आज मैं ये छोटा सा टॉपिक जो बोलने वाला हूँ, ज़्यादा लंबा नहीं होगा वीडियो और आप लोग पूरा जरूर देखिएगा। दोस्तों ये इंफॉर्मेशन आपको तो पता है, आप भी एक खुद एक फेसबुक यूजर ही होंगे। तो दोस्तों फेसबुक के ऊपर बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन तो देते हैं, लेकिन इसमें बहुत सारे प्रॉब्लम भी आ जाता है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, मिलियंस ऑफ the followers जो लाख, दो लाख, तीन लाख, लाखों फॉलोअर्स बनाते हैं, आपको थोड़ी लगता है कि वो लोग पैसा कमा रहे हैं? ऐसी बात नहीं है, सब लोग पैसा नहीं कमा पाते हैं। इसमें कुछ एक चीजें होते हैं। अगर आप जो भी आप फेसबुक यूजर है, आपका पेज बनाए, क्रिएट किया है, आपका जो पेज है बहुत ज़्यादा ग्रो किए हैं, रोज आपको इंगेजमेंट ज़्यादा मिल रहा है, ऑडियंस ज़्यादा मिल रहा है, व्यूज, लाइक्स, फॉलोअर्स रोज बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि आपको पैसा मिल रहा है, ऐसी बात नहीं है। लोगों का दिमाग में क्या होता है, उसका फॉलोअर्स ज़्यादा है वो पैसा भी कमा रहा है, ऐसी बात नहीं है दोस्तों। फेसबुक बहुत ही ज़्यादा रेस्ट्रिक्टेड होता है दोस्तों, इसमें बहुत ज़्यादा वायोलेट आ जाता है, लोग वायोलेट करते हैं, क्योंकि फेसबुक में हर तरह का वीडियोस आपको देखने को मिलता है। कुछ निगेटिव वीडियोस मिलता है, कुछ पॉजिटिव मिलता है। इसमें आप जिस तरह आप फेसबुक में एडिटिंग करके किसी का वीडियो उठा के आप तो डाल देते हैं, लेकिन उसमें इतना प्रॉब्लम नहीं होता है जितना कि फेसबुक में प्रॉब्लम होता है दोस्तों। जी हाँ बिल्कुल, अब मैं सच बता रहा हूँ दोस्तों, अगर आप भी फेसबुक से पैसा कमाना चाहते हैं, चाहे आपका जितना फॉलोअर्स क्यों ना हो, लेकिन इतना आसान नहीं है। इसके लिए आपको क्या करना होगा दोस्तों, आपको एक अच्छा सा कैटेगरी चुनना होगा और आपका खुद का दिमाग लगा के, खुद का दिमाग लगा के, खुद का टैलेंट इस्तेमाल करके आप खुद का कंटेंट डालिए, तब आपका हंड्रेड परसेंट जनरेट होगा इनकम। नहीं तो किसी का वीडियो उठा के डाल दिया तो इसमें क्या होता है, वो रिव्यू में चला जाता है। फेसबुक ये सब रिव्यू करता है, अच्छे से चेक करता है कि उसके बाद दे देता है कि मैसेज आपका जो है कंटेंट वायलेशन है या तो वगैरह वगैरह, या मोनेटाइजेशन वायलेशन है, मोनेटाइजेशन पॉलिसी वायलेशन है, वगैरह वगैरह आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाता है। बहुत सारे लोग के लिए तो मिल, फिर प्रॉब्लम फंस जाता है, क्या हो गया इसे, मैं तो कुछ भी नहीं किया। कुछ लोगों को क्या होता है कि आपका खुद का कंटेंट आप किसी और को उठा के डाल देते हैं और किसी सोशल मीडिया पे और उसको शेयर भी कर देते हैं, दूसरे ग्रुप पे भी शेयर करते हैं, इसमें भी बहुत सारे वायलेट आ जाता है। फेसबुक ये सब चीजें गौर करता है। अगर आपका खुद का अगर कंटेंट नहीं है, वीडियोस या फिर फोटोज वगैरह जो भी डालते हैं नहीं है, तो आप क्यों डालोगे उसको? हंड्रेड परसेंट वो खुद का नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी वो किसी प्लेटफॉर्म में डाला हुआ है, आप फिर उठा के उसको वहां से कॉपी करके क्यों डाल रहे हो आपके जो फेसबुक पेज में? तो ये तो फेसबुक तो सब कुछ चेक ही करेगा ना, चाहे इंटरनेट हो या तो दूसरा प्लेटफॉर्म में हो सकता है, फेसबुक में ही ऑलरेडी दूसरे दूसरे पेज में डाला हुआ है वो कंटेंट, आप फिर उसको उठा के कॉपी करके या तो डाउनलोड करके फिर से अपने पेज पे क्यों डालेंगे? तो अगर ऐसे करेंगे दोस्तों, आपका पेज में आप कभी भी इसमें आप इन स्ट्रीम एड से कभी पैसा नहीं कमा पाएंगे, आपका पेज कभी भी मोनेटाइजेशन नहीं होगा। फेसबुक हमेशा ये सब चीज़ें इंफॉर्मेशन देते रहते हैं, हमेशा इसमें नोटिफाई करता है, ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा गौर करता है दोस्तों। अगर आप भी हंड्रेड परसेंट Facebook page से पैसे कमाना चाहते हैं या तो जनरेट करना चाहते हैं, तो आप खुद एक बुद्धिमान बन जाइए, खुद एक जनरेटर बन जाइए, खुद एक अच्छे से क्रिएटर बन जाइए, जिससे कि आप खुद का कंटेंट क्रिएट करके आप पैसे कमा सकते हैं। इसमें सबसे ज़्यादा फेसबुक है वो इस किस टाइप के, अब ये भी बता देता हूँ किस टाइप का वीडियो ज़्यादा चलता है फेसबुक में।
फेसबुक में दो तीन तरह का ज़्यादा वीडियो चलता है। एक तो होता है कॉमेडी वीडियोस बहुत ज़्यादा चलता है, दूसरा होता है प्रैंक्स वीडियो। ये दो चीज़ें बहुत ज़्यादा चलता है। ये दो चीज़ें अगर आपको आता है कॉमेडी, अगर प्रैंक्स आपको आता है, ये सब चीज़ें लोग सबसे ज़्यादा सर्च करके देखते हैं। अगर आपके पास भी वो टैलेंट है तो आप जरूर खुद का कंटेंट डालने की कोशिश कीजिए, लेकिन दूसरों का कंटेंट मत उठाइए। इससे आप चाहे जितना भी आप फॉलोअर्स बढ़ा लो, मिलियंस ऑफ the followers बढ़ा लो, तो आपको कोई इनकम नहीं होगा, या तो फेसबुक कभी आपका फेसबुक मोनेटाइजेशन इनेबल नहीं करेगा। तो ये होता है दोस्तों, खुद ये मेरे एक्सपीरियंस है दोस्तों, मेरे साथ भी ऐसा ही है दोस्तों, क्योंकि मैं भी कुछ ऐसे चीज़ें उठा उठा के मैं एडिट करके भी डाल लेता हूँ, लेकिन इस पर कोई फायदा नहीं, फिर भी आपको वायलेशन आ ही जाएगा। अगर एक भी कंटेंट पे, कंटेंट तो एक नहीं होता, बहुत सारे डाला जाता है, जिस तरह भी यूट्यूब में डाला जाता है उसी प्रकार फेसबुक में डाला जाता है। पता नहीं किस प्रकार की कंटेंट कौन कौन सा है, हो सकता है एक ना एक वीडियो पे आपका कंटेंट जो है वायलेट करता हो, उसके वजह से भी आपका पेज मोनेटाइजेशन इनेबल बिल्कुल भी नहीं होगा। जिस तरह से यूट्यूब में भी होता है उसी प्रकार फेसबुक भी यही करता है, क्योंकि फेसबुक भी आजकल के ज़माने में देखा जाता है बहुत ज़्यादा बड़ा प्लेटफॉर्म है, जिस तरह यूट्यूब बड़ा सा प्लेटफॉर्म है। ठीक है दोस्तों, इसीलिए अगर आप सच में एक क्रिएटर बनना चाहते हैं, फेसबुक में काम करके आप पैसे जनरेट करना चाहते हैं, इनकम करना चाहते हैं, इसके लिए आपको दिल से मेहनत करना होगा और दिल से कीजिए, ना कि किसी कंटेंट को चोरी कीजिए, किसी का कॉपी कीजिएगा। आप खुद एक खुद क्रिएटर बन जाइए, खुद एक नॉलेजेबल पर्सन बन जाइए, खुद एक अच्छे से क्रिएटर बन के दिखाइए लोगों को, हाँ मेरे पास वो चीज़ें हैं जो मैं कर सकता हूँ। लेकिन लेकिन ये भी एक चीज़, आप कैसे कैसे वीडियो डालोगे मैं बता देता हूँ। कोशिश कीजिए कि रोज दो वीडियो डालने की। ये आपको कहीं भी प्लेटफॉर्म में आपको वो वीडियो डालने के बाद शेयर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अपने आप फेसबुक उसको प्रमोट करेगा, अपने आप वो पेज जो है ग्रो हो जाएगा। रोज दो डालोगे, सुबह एक डालना, शाम को एक डालना, लेकिन इसके एक टाइम लिमिट रखिएगा, आपको एक टाइम टेबल रखिएगा, सुबह कितने बजे रोज डालने की डालिएगा, शाम को कितने बजे रोज डालिएगा, ये देखना। अब मान लीजिए अगर सुबह आठ या नौ बजे डाल रहे हैं, शाम को भी उसी पर उसी टाइम में डाल लीजिएगा, आठ बजे तो नौ बजे, ऐसे ही टाइम फिक्स करके रखिए। रोज दो वीडियो डालोगे सुबह शाम सुबह शाम फेसबुक में, एक अच्छा सा एक इसमें आप फोकस रखिए, इसमें बिल्कुल भी आप क्या कीजिएगा, एकदम उसमें माहिर हो जाइए, आप उसमें फोकस करके आप दिल से कीजिएगा दोस्तों, एकदम मोटिवेट हो जाइए उसमें कि हाँ मैं करूंगा, चाहे जो कुछ भी हो जाए। तो उसके बाद देखना आपका पेज हंड्रेड परसेंट श्योर के साथ मैं बोलूंगा, कम से कम निन्यानवे परसेंट तो आपका पेज ग्रो कर ही जाएगा। एक महीना बस छोड़ दो, दो तीन महीने के अंदर देखना कितना फर्क आ जाता है आपके पेज में। आपको कहीं से भी, आप कहीं ग्रुप में, फेसबुक दूसरे प्लेटफॉर्म में आपको शेयर करने की वो वीडियो जरूरत नहीं, वो कंटेंट जरूरत नहीं, आपका पेज हंड्रेड परसेंट ऑटोमेटिकली वो ग्रो कर ही जाएगा। तो जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने ये जो इन्फॉर्मेशन, I hope कि दोस्तों इन्फॉर्मेशन जिस तरह मैंने बता दिया आपको समझ में आ गया होगा, लेकिन किसी का चीज़ें आप कॉपी मत करना, ये बहुत ही गलत है। इसलिए अगर आप सच में हंड्रेड परसेंट आप ऑनलाइन कमाना चाहते हैं, पैसे कमाना चाहते हैं, तो खुद क्रिएटर बन जाइए, खुद का कंटेंट डालिए। ये तो बात बिल्कुल साफ है। आप दूसरों का कंटेंट क्यों चोरी करोगे, ये तो बिल्कुल गलत बात ही है, है ना। ये क्योंकि वो कंटेंट ऑलरेडी किसी प्लेटफॉर्म में डाला हुआ है, आप किस उठा के उसको डालोगे तो वो सब चीज़ें तो गलत ही है। इसलिए खुद का कंटेंट डालिए, जैसे कि मैंने इस वीडियो के जरिए आप लोग को इन्फॉर्मेशन दे दिया। I hope कि दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन मेरे केस में ऐसा था दोस्तों, जो मैंने इन्फॉर्मेशन दे दिया आपको पसंद आया होगा। पसंद आया वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल पर ना तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दो जिससे कि आने वाले लेटेस्ट नोटिफिकेशन जानकारी सबसे पहले आप तक मिलती रहेगी दोस्तों। टाटा।